सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम उल्टी को रोकने वाली, vomiting को रोकने वाली एक दवा के बारे में सीखेंगे जो बहुत ही सस्ती, बहुत पुरानी और बहुत ज़्यादा प्रयोग में लाई जाने वाली दवा है। दवा का नाम है metoclopramide. दोस्तों metoclopramide को आप रेगलान नाम से जानते हैं, जो reglan tablet है उसका कॉम्पोजिशन metoclopramide ही है। इसके बारे में आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। metoclopramide को हम शॉर्ट में एमसीपी कहते हैं। यह आपको टेबलेट, सिरप तथा इंजेक्शन सभी फॉर्म में अवेलेबल मिल जाएगी, लेकिन इस वीडियो में हम metoclopramide tablet जो reglan tablet है इसके बारे में पूरी डिटेल जानेंगे। हम जानेंगे ये क्या क्या स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, रेगलान नाम के अलावा क्या नाम से आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है, इसका यूज़ क्या रहता है, यह दवा हमारे शरीर में किस तरह से काम करती है, किस दवा के साथ में इस टेबलेट को नहीं दे सकते, इसकी dose क्या रहती है, कितनी मात्रा में दिया जाता है और इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं। ये सभी बातें हम इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको reglan tablet, जिसे metoclopramide tablet कहते हैं, के बारे में आपको मिल सके। साथ ही वीडियो को भी इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मैं हूँ आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। metoclopramide एक एंटी इमेटिक क्लास की दवा है, साथ ही prokinetic प्रॉपर्टी भी रखती है। metoclopramide जिसे आप सभी रेगलान नाम से जानते हैं, अगर इसकी स्ट्रेंथ की बात की जाए तो ये 5 मिलीग्राम तथा 10 मिलीग्राम की अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है और ज़्यादातर जो चलन में है उसकी 10 मिलीग्राम की टेबलेट है। अगर इसके brand name को जानें, जैसा कि एक brand name मैंने आपको बताई है reglan tablet, ये इसकी brand name ही है। इसके अलावा कुछ एक दो ब्रांड और पॉपुलर है, जैसे perinorm tablet, Vominorm tablet, इस नाम से भी आपको मिल सकती है। और हो सकता है जो मैंने तीन ब्रांड बताई इसके अलावा किसी अन्य नाम से आपको metoclopramide आपके एरिया में मिले, परंतु जो दवा का मूल नाम रहेगा वो metoclopramide रहेगा और एक ही जगह दूसरी जो ब्रांड है वो सब्सटीट्यूट की जा सकती है। दोस्तों अगर metoclopramide tablet जो कि reglan tablet, इसकी यूज़ की बात की जाए, किन किन बीमारी में इसका प्रयोग लिया जाता है, तो जैसा कि antiemetic medicine है, उल्टी को रोकने के लिए प्रयोग में लाई जाती है, vomiting को रोकने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को ऑपरेशन हुआ हो और एनेस्थीसिया लगने के कारण पोस्ट ऑपरेटिव vomiting उसको हो रही हो, कोई पेशेंट हो जिसने किसी प्रकार की दवा खाई हो, जैसे एन एस I D class की दवा खाई हो, पेन किलर दवा खाई हो, उसको vomiting का जैसा लग रहा हो, किसी बीमारी के कारण vomiting हो रही हो, जैसे migraine में हमारा सिर दर्द होता है उसमें vomiting होती हो, कोई पेशेंट है जिसको रेडियोथेरेपी हुई हो या कैंसर की chemotherapy हो, इनके कारण vomiting हो, या इसके अलावा भी किसी अन्य कारण भी vomiting हो रही हो, उल्टी हो रही हो, तब ये जो reglan tablet है डॉक्टर द्वारा दी जाती है और काफ़ी अच्छा फ़ायदा करती है। vomiting के अलावा इस दवा का प्रयोग मॉर्निंग सिकनेस में भी किया जाता है। मॉर्निंग सिकनेस का मतलब रहता है सुबह उठते टाइम व्यक्ति को नोजिया, vomiting, उल्टी मतली जैसा लगता है। इस समस्या को भी ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है और यह समस्या ज़्यादातर आपने प्रेगनेंसी में देखी होगी। प्रेगनेंसी में भी यह दवा डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। साथ ही दोस्तों, अगर प्रोकाइनेटिक रूप के एजेंट के रूप में इसकी यूजेस की बात की जाए तो यदि किसी पेशेंट का इमरजेंसी में ऑपरेशन करना हो और उसे general anaesthesia देना हो और गलती से उसने पिछले चार घंटे में कुछ खा लिया हो, तो उस खाने को पेट से बाहर निकालने के लिए जो metoclopramide है यह टेबलेट दी जाती है। और साथ ही कोई पेशेंट है जिसको एंडोस्कोपी करनी हो या पेट की किसी अन्य प्रकार की जांच करनी हो, तब भी यह दवा उसे दी जाती है, जिससे कि पेट उसका खाली हो जाए और प्रॉपर रूप से जांच की जा सके। डिस्पेप्सिया नाम की एक बीमारी है जिसे सामान्य भाषा में हम अपच कहते हैं। इसमें व्यक्ति को हिचकी के साथ में मुंह में खाना आ जाता है, तब भी metoclopramide काफ़ी फायदेमंद रहती है। और G E R D gastroesophageal reflux disease नाम की एक बीमारी है जिसमें व्यक्ति के पेट में एक्स्ट्रा एसिड सेक्रेशन होने के कारण व्यक्ति को हार्टबर्न की समस्या, मुंह में खाना आने जैसी समस्या होती है। इस समय व्यक्ति को रेनिटिडिन, पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल दिया जाता है, परंतु इसके साथ में metoclopramide अगर दिया जाए तो बहुत ही जल्दी पेशेंट को इस बीमारी से फ़ायदा मिलेगा और उसकी समस्या ठीक हो जाती है। और दोस्तों, हो सकता है जो मैंने यूज़ बताएं इसके अलावा भी डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस से इस दवा का प्रयोग किसी अन्य बीमारी में ले। अब अगर इसके कार्य करने की प्रणाली के बारे में जानें, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, तो यह दवा D two antagonist, five H T three antagonist तथा फाइव एच टी फोर एगोनिस्ट की तरह कार्य करता है। अगर इसके सरल भाषा में समझे तो यह जो दवा है हमारे स्टोमक तथा इंटेस्टाइन की जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है, जो मूवमेंट है, उसकी रिदम को तोड़े बगैर बढ़ा देती है, जिससे कि उसमें पड़ा खाना आगे निकल जाता है और व्यक्ति को जब भी इरिटेशन हो, जब भी vomiting की शिकायत हो, तो उसे उल्टी नहीं आता क्योंकि पेट में खाना नहीं रहता है। तो इस तरह से कार्य करती है। दोस्तों, अगर बात करें यह दवा किस किस के साथ इंटरेक्ट करती है, reglan tablet किस किस दवा के साथ नहीं देनी चाहिए, तो उसमें सबसे प्रमुख है एस्पिरिन तथा डिजोक्सिन। इन दोनों के साथ में अगर ये दवा दी जाती है तो उसका इंटरेक्शन होता है, दवा का जो असर है कम या ज़्यादा हो जाता है। इसके अलावा डाइजीपाम, सिमेटिडिन, लिवोडोपा, ये कुछ दवाइयाँ हैं जो इसके साथ नहीं देनी चाहिए। और इसके अलावा भी कोई दूसरी दवाइयाँ अगर आपको चल रही हो तो अपने डॉक्टर को ज़रूर से बताएं, जिससे कि आपको प्रॉपर रूप से dose एडजस्ट करके दे सके और आपको डिजायर इफेक्ट मिल सके। दोस्तों, अगर बात करें इसकी dose की, कितनी मात्रा में ये दवा डॉक्टर द्वारा दी जाती है, तो जैसा कि ये पाँच मिलीग्राम और दस मिलीग्राम की दो अलग अलग strength में टेबलेट अवेलेबल है, लेकिन जो ज़्यादातर इसका यूज़ है दस मिलीग्राम की टेबलेट ही ली जाती है। दिन में दो बार या दिन में तीन बार आवश्यकता अनुसार पेशेंट को दी जाती है। इसे खाने के पहले या खाने के बाद में दोनों ही समय में लिया जा सकता है। सामान्यतः इसे तीन दिन से लगाकर पाँच दिन तक दिया जाता है और जैसा कि मैंने आपको बताया था प्रेग्नेंट वुमन के लिए सेफ है, प्रेगनेंसी में दी जाती है। परंतु lactation जो मदर है, जो महिला बच्चे को दूध पिलाती है, उसे नहीं दे सकते क्योंकि ये इसकी कुछ मात्रा दूध में बच्चे को जा सकती है और उससे बच्चे को लूज मोशन शुरू हो सकता है। तो ये आप ज़रूर से ध्यान रखें और जितना आपको डॉक्टर ने एडवाइस किया, जितने दिनों तक लेने के लिए कहा है उतने दिनों तक ही ले। दोस्तों अब वीडियो के लास्ट में हम इसके साइड इफेक्ट को जान लेते हैं, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति को होते तो। मोस्ट कॉमन जो इसके साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को सडेशन हो सकता है, मतलब नींद आने जैसा या चक्कर आने जैसा लग सकता है, उसको डिजीनेस हो सकता है, सिर दर्द उसको हो सकता है, मोशन उसका फास्ट हो सकता है, लूज मोशन नहीं होगा लेकिन फिर भी जो मोशन है काफ़ी फास्ट हो जाएगा, पेट में उसको दर्द हो सकता है। और लॉन्ग टर्म अगर साइड इफेक्ट की बात की जाए तो व्यक्ति को पार्किंसन नाम की डिजीज़ हो सकती है। महिलाओं को जिसको बच्चा नहीं हुआ है, माँ माँ नहीं बनी है, उनको भी स्तनों में दूध आ सकता है और कई पुरुषों के जो स्तन है महिलाओं की बातें बढ़ सकते हैं, जिसे हम गायनेकोमेस्टिया कहते हैं। ये कुछ समस्याएं भी इसके साइड इफेक्ट में देखी गई अगर लंबे टाइम लेते हैं। ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड अगर इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद कर अपने डॉक्टर से मिले, जिससे फर्दर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। और दोस्तों इसी के साथ कंप्लीट डिटेल मैंने metoclopramide tablet, जिसे आप reglan tablet के नाम से जानते हैं, के बारे में बताई है। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी, वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया जरूर से इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए रेड बटन को दोबारा से जोर से सब्सक्राइब करते हैं, जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, मेरे वीडियो सभी आप लोग देख सकें। आप तो अपने दोस्त मोहित दादी साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.